हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. And friends, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Tarson Products के डे वन Subscription status के बारे में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है कि आज पहला दिन था सब्सक्रिप्शन का, किस प्रकार का देखिए सब्सक्रिप्शन निकल के आया है पहले दिन, इसके ऊपर इस वीडियो में बात करेंगे। एंड सबसे बड़ी बात आपको जो देखने को मिलेगी, पहले ही दिन देखिए ये आईपीओ पूरा आपको बिकता हुआ देखने को मिल चुका है, यानी पूरा आईपीओ फिल होता हुआ देखने को मिल चुका है। एंड कह सकते हैं कि फ्रेंड्स रिटेलर्स ने आज काफ़ी कमाल किया है। कैसा कमाल किया है वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। एंड आखिरी में आपको ज़रूर बताऊंगा कि आपको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा क्रूशल रहने वाला है आपके लिए। एंड यहाँ पे दोस्तों क्या gmp चल रही है वो भी जाना बहुत ज़रूरी है, तो सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक कर। सो फ्रेंड्स, Tarson Products आज इसका डे वन था। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों जो आपको देखने को मिलेगी Tarson Products के अंदर कि कंपनी के बारे में डेफिनेटली यहाँ पे लोग ज़्यादातर जानते नहीं हैं। ये मुझे एक डेफिनेटली देखिए लगा because काफ़ी लोग कमेंट में पूछते हैं कि सर कंपनी करती क्या है, कंपनी के यहाँ पे काम काज क्या है। तो देखिए उसके ऊपर मैंने एक पूरा डिटेल से अलग से वीडियो बना रखा है, तो वो आप जाके चेकआउट करिए। बट हाँ, इस वीडियो में आपको एक ब्रीफ बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, Tarson Products एक लाइफ साइंसेस की कंपनी है। लाइफ साइंस की कंपनी है मेनली अगर आपको ध्यान हो तो ये देखिए, ये कंपनी आपको वो जो टेस्ट ट्यूब आते हैं, जो देखिए ब्लड लेने के काम आते हैं, कुछ लेबोरेटरीज में टेस्ट ट्यूब दिए जाते हैं, वो यहाँ पे कंपनी बनाती है। कुछ बहुत सारे देखिए ये जो कंपनी है इसका काफ़ी लैब्स के अंदर यहाँ पे अपना प्रोडक्ट जाता हुआ देखने को मिलता है। एंड कह सकते हैं कि इंडिया की लीडिंग लाइफ साइंसेस कंपनीज में से एक है Tarson Products. तो नाम पे मत जाइएगा, लेकिन एक लाइफ साइंसेस कंपनी है। तो फ्रेंड्स 15 से 17 नंबर नवंबर के बीच में देखिए आईपीओ आपको खुलता हुआ देखने को मिला है। एंड आज फर्स्ट डे हो चुका है। 635 से 662 रुपीज़ का फ्रेंड्स प्राइस बैंड रखा गया है। दो रुपये की फेस वैल्यू है। 1000 करोड़ के आसपास का आईपीओ है। एंड बीएसई एनएसई दोनों पे लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा, जिसमें ओवरऑल आपको जो शेयर्स मिलेंगे वो 22 मिलते हुए देखने को मिलेंगे। अब इंपॉर्टेंट दोस्तों यहाँ पे जो आपको देखने को मिलेगा कि डेफिनेटली एक बात यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी कि कंपनी ज़्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन जो प्राइस बैंड है वो थोड़ा सा बड़ा दिखता है। तो इस पे बातें बहुत सारी चल रही है कि बहुत ज़्यादा वैल्यूएशंस हाई है। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स कंपनी के वैल्यूएशंस काफ़ी ज़्यादा हाई देखने को मिल रहे हैं। एंड आजकल मुझे लगता है कि जो आईपीओ आ रहे हैं उनमें सब में देखिए वैल्यूएशन हाई है, लेकिन वो कमाई करवा के जा रहे हैं। तो अगर आप वैल्यूएशन के मुताबिक इस स्टॉक आईपीओ में ना लगाएं तो डेफिनेटली वो गलत बात होगी, because अगर आप देखेंगे तो पॉलिसी बाज़ार भी महंगा है, Nykaa भी महंगा है, एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आप सिगाची भी महंगा है। तो सारे आईपीओ दोस्तों महंगे आते हुए देखने को मिल रहे हैं, बट वो कमाई तगड़ी करवा के जा रहे हैं। तो ये एक बात डेफिनेटली मेरे को निकल के आई है कि ज़्यादा वैल्यूएशंस पे अब बातचीत नहीं करनी चाहिए आईपीओ जब आए, because वहाँ पे आपका ऑलमोस्ट क्या होता है, देखिए अगर आप एप्लीकेशन ना लगाएं और कोई आईपीओ कम फिल हुआ है एंड वो बढ़िया कमाई करवा के चल जाए तो वो डेफिनेटली फ्रेंड्स हर्ट करता है, जैसा आज पॉलिसी बाजार में देखने को मिला। वो सिर्फ थ्री टाइम सब्सक्राइब हुआ था रिटेल पोर्शन के द्वारा। एंड अगर आज आप देखेंगे तो पच्चीस से पैंतीस परसेंट के आसपास का, पच्चीस परसेंट के आसपास का देखिए यहाँ पे आपको रिटर्न देके गया, ट्वेंटी फाइव परसेंट बहुत बढ़िया होता है। तो ये देखिए आईपीओ ने करके दिखाया।
सो, अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सब्सक्रिप्शन के ऊपर कि कितना सब्सक्रिप्शन निकल के आया है। सो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने कहा कि आज फर्स्ट डे था तो क्यू आई बीज और एन आई एस याद रखिएगा कभी भी पहले दिन दूसरे दिन पैसा नहीं लगाते हैं। ये लोग वो होते हैं जो आखिरी दिन में आपको पैसा लगाते हुए देखने को मिलते हैं। एंड अगर आप देखेंगे तो एन आई एस ने करीबन पॉइंट वन सेवन टाइम्स, चलिए ठीक है तब भी थोड़ा बहुत पैसा लगा दिया है, थोड़ा बहुत ही ज़्यादा तो नहीं है। लेकिन रिटेल पोर्शन, जैसे मैंने कहा कि रिटेलर्स ने दोस्तों काफ़ी चौंकाया है। एंड इस आईपीओ की खास बात आपको बताता हूँ कि इसमें सबसे ज़्यादा जो पोर्शन दिया गया है वो रिटेल कैटेगरी को ऑफर किया गया है। तो देखिए क्यू आई बी को जो ऑफर ऑफरिंग की गई है वो twenty eight point four one percent की, एन आई एस को twenty one point three one percent की एंड रिटेलर्स को फ्रेंड्स यहाँ पे दी गई है करीबन forty nine point seven two percent की हिस्सेदारी। कंपनी के एम्प्लॉयज़ को भी पॉइंट फाइव फाइव परसेंट की। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो इसमें रिटेल कोटा ज़्यादा है एज कंपेयर टू देखिए Q I Bs and N I Is. So जो रिटेलर्स ने आज यहाँ पे I P O को फिल किया वो करीबन two point one two times था, जो डेफिनेटली मैं कह सकता हूँ कि फ्रेंड्स बढ़िया है। रिटेलर्स देखिए हर I P O में आपको बढ़िया पैसा लगाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड जहाँ पे यहाँ पे ठीक कह सकते हैं स्मॉल लिस्टिंग गेन भी मिलते हैं तो वहाँ पे देखिए रिटेलर्स आपको हर बार पैसा लगाता हुआ देखने को मिलता है। एंड स्मॉल लिस्टिंग गेन के लिए यहाँ पे भी आपको सलाह तो यही है कि डेफिनेटली लगाए। एम्प्लॉयज़, कंपनी के एम्प्लॉयज़ ने भी देखिए पैसा लगाया, करीबन point four one times employees की तरफ से पैसा लगाया गया है। एंड कह सकते हैं ठीक है कंपनी के एम्प्लॉयज़ भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एंड जो टोटल सब्सक्रिप्शन दोस्तों आपको आता हुआ देखने को मिलेगा वो वन पॉइंट जीरो नाइन टाइम्स है। तो फ्रेंड्स one point zero nine times जो सब्सक्रिप्शन आपको आता हुआ देखने को मिलेगा पहले दिन, मुझे लगता है कि काफ़ी बढ़िया है। एंड अगर देखिए यहाँ पे सब्सक्रिप्शन इस तरह ही चलता हुआ देखने को मिलेगा तो ज़्यादातर कोई दिक्कत नहीं होगी। एंड ये आईपीओ देखिए ठीक ठाक आपको सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिलेगा। हाँ, बात करूँ क्यू आई बीज की या फिर एन आई आईज की, तो मुझे डेफिनेटली थोड़ा सा डाउट है कि क्यू आई बी ज़्यादा पैसा शायद ही लगाए इस I P O में, नहीं एन आई आई ज़्यादा पैसा लगाते हुए देखने को मिलेंगे। Because friends ये वो इन्वेस्टर्स होते हैं जहाँ पे जो जहाँ पे वो ही लगाते हैं, देखिए जहाँ पे कम से कम इनको पचास परसेंट के आसपास का एक लिस्टिंग गेन मिले। एंड अगर फिफ्टी परसेंट का लिस्टिंग गेन होता है तभी देखिए ये ज़्यादा पैसा लगाते हुए देखने को मिलते हैं, जो हमको पिछले कुछ I P में देखने को मिला भी है। अगर आप देखेंगे तो एन आई एस ने नायका को बहुत बढ़िया भरा, सिगाची को बहुत बढ़िया भरा, लेकिन अगर आप देखेंगे पेटीएम और पॉलिसी बाज़ार को तो वहाँ पे इन लोगों ने ज़्यादा पैसा नहीं लगाया। तो ये वो इन्वेस्टर्स होते हैं फ्रेंड्स जो कम से कम पचास परसेंट की लिस्टिंग इनके लगाते हैं। एंड ये जो अपनी एप्लीकेशन लगाते हैं आपको पता ही कि कम से कम दो लाख से ज़्यादा की होती है, क्यू आई बीस तो और भी ज़्यादा लगाते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको होती भी देखने को मिलेगी। बट आज का जो सब्सक्रिप्शन मुझे लगता है जो आता हुआ देखने को मिला है वो बढ़िया है। एंड अब सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे निकल के आएगा कि क्या हमको इसके अंदर अप्लाई करना है या नहीं करना है। Because अगर आप देखेंगे जो पॉलिसी बाज़ार का आईपीओ था उसमें भी देखिए शुरुआती दिन ऐसा ही सब्सक्रिप्शन था, लेकिन बढ़िया करा उसने। सो फ्रेंड्स देखिए पॉलिसी बाज़ार में कंपैरिजन नहीं कर रहा हूँ, वो एक डिफरेंट कंपनी है, ये एक डिफरेंट कंपनी है। बट मुझे लगता है कि देखिए Tarson Products एक ठीक ठाक लिस्टिंग है ना, आपको कमाई करवा के देके जा सकता है। सबसे बड़ी बात क्या देखिए कंपनी बढ़िया है।
अगर आप देखेंगे देखिए एक प्रॉफिटेबल कंपनी मार्केट में आई तो देखिए वो बढ़िया कर सकती है। हाँ, बहुत सारी लिस्टेड कंपनीज है ऐसी, ये एक डेफिनेटली सच बात है। अगर आप देखेंगे तो कोई पहली कंपनी नहीं होने जा रही है कि बहुत तगड़ा आपको यहाँ पे रिस्पॉन्स आता हुआ देखने को मिला, ऐसा तो डेफिनेटली नहीं है, वरना फर्स्ट डे हो जाता। तो ऐसी कोई कंपनी ज़रूर देखिए मार्केट में आपको देखने को बहुत सारी मिल जाएगी ऐसी कंपनीज, लेकिन हाँ ये एक स्मॉल लिस्टिंग गेन। अब आपके लिए स्मॉल लिस्टिंग गेन की देखिए परिभाषा क्या है, मुझे लगता है कि जहाँ पे मुझे पंद्रह परसेंट के आसपास मिल जाए वो मेरे लिए स्मॉल लिस्टिंग गेन है। एंड मुझे लगता है कि यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट तक बहुत आसानी से मिल जाएंगे। अब ग्रे मार्केट अगर मैं आपको दिखाऊं इसकी, तो ग्रे मार्केट कितनी चल रही है। सो फ्रेंड जो ग्रे मार्केट चल रही है टार्सन की वो करीबन चल रही है वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ लगाकर वन सिक्सटी फाइव रुपीज़, ठीक है। अब एक सौ पैंसठ रुपये अगर आप देखेंगे तो बढ़िया है। एक सौ पैंसठ को अगर आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करके चलेंगे कम से कम बाईस से, तो अच्छा खासा देखिए प्रॉफिट यहाँ पे निकल के आता है। यानी अगर आपको मल्टीप्लाई भी करूँ मैं तो friends one sixty five into twenty two भी अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ओवरऑल मुझे लगता है कि जो फ़ायदा निकलेगा वो तीन हज़ार छः सौ रुपये के आसपास का निकलेगा। तो फ्रेंड्स थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड बढ़िया प्रॉफिट होता है, यानी अगर आप देखेंगे तो ये बढ़िया प्रॉफिट है, इसको कोई भी बुरा नहीं कह सकता है। एंड स्मॉल लिस्टिंग यहाँ पे मिल रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि देखिए यहाँ पे ना लगाने के कोई चांसेस दिखते हैं। हाँ डेफिनेटली देखिए ग्रे मार्केट है तो आपको ऊपर नीचे होता हुआ देखने को मिल सकता है, और अगर यहाँ पे रिस्क है तो डेफिनेटली फ्रेंड्स आप फाइनल डे पे पैसा लगाएं, बिकॉज क्या होगा ना कि देखिए ग्रे मार्केट यहाँ पे अब कल आज जब अपडेट होगा, जो फाइनल सब्सक्रिप्शन निकल के आया देखिए आज डे वन का, उसके बाद जब ये ग्रे मार्केट अपडेट होगा तो डेफिनेटली और चीज़ें क्लियर होगी। बट अगर आप लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव मान के चलते हैं तो देखिए कंपनी बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो मेरी सलाह तो यही कि बने रहना चाहिए, माफ़ कीजिएगा, जो जिन लोग नहीं लगा रहे हैं वो डेफिनेटली यहाँ पे लगा के चलना चाहिए। बट हाँ फाइनल डे के दिन आपको पक्का बता दूंगा मैं। बट ओवरऑल अभी जो सलाह है तो अभी तो यही है कि आप वेट एंड वॉच करिए, जब डे टू हो जाएगा उसके बाद देखिए बता दूंगा कि आपको इस आईपीओ में लगाना है या नहीं लगाना है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना। चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends for watching this video.